हेलो फ्रेंड्स दादा दाजी की किचन में आपका स्वाज़त है आज मैं नमक पारे बनाने जा रहे हूं और ये नमक पारे मैं आटे से बनाऊंगी आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब जरू करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें चलिए हम नमक पारे बनाना शुवर करते हैं इसके लिए जो इंग्रीडियेंट्स चाहिए मुझे हो मैं आपको बताती हूँ ये मैंने एक कप आटा लिया है आधा कप मैदा और एक बटा चार कप सूजी इसमें मैं नमक डालूंगी थोड़ा सा थोड़ी सी अजवाएं और गी मौयन के लिए ये इसमें आधा कप से भी थोड़ा सा कम घीड लगेगा ये घी मौयन के लिए है बाकी तलने के लिए घी हम अलग हम थोड़ा सा नमक डालेंगे अंदास से ये करीब आधा चम्मच के लगभग नमक है और ये आधा चम्मच ही अजवायन है इसको हम थोड़ा सा रगड के डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत उच्छा आता है आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी काली मिर्च भी डाल सकत हैं इतना घींक जाएगा इसमें मोहन के लिए अब हम इसको मोहन को अच्छे से इस पर मिला लेते हैं यह देखिए अच्छे से मोहन लग गया है मोहन को हमें बहुत अच्छे से लगाना है कई 2-3 मिनट तक इसको अच्छे से रगड़िए तब ही आपके नमक पारे जो हैं खस्ता बनेंगे, अब हम इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालके, टाइट बुन देंगे, पानी थोड़ा थोड़ा डालें, ये देखें, दो बनके तयार है, हमको टाइट डो लगाना है, अब हम इसको 10-15 मिनट के लिए, गीले कप्रे से ढखके, रख देते हैं, क्योंकि इस इसको हम 15-20 मिनट के लिए ढखके रख देते हैं, ये देखें, डो को रखे हुए 15-20 मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको एक बर मसल लेंगे, ये बहुत चिकना नहीं करना है, अब हम इसकी छोटी लोई बना लेंगे, अपने एसाब से छोटी बड़ी जित्री बड़ी भी बनानी चाहिए, क्योंकि इसके तो हमको पारे बनाने है, हम 3-4 लोई बना लेते हैं, हमने पूरे आते की 3 लोई बना ली है, अब हम इसको बेला, अगर किनारे निकले हैं थोड़े से तो कोई बात नहीं, हमें तो काट नहीं है, अब हम इसको थोड़ा सा मोटा ही बेलेंगे, क्योंकि हमको नमक पारे बनाने है, यह देखिए, मैंने कितना मोटा बनाया, यह देखिए, आप इसकी मोटाई देखिए, इतना ही मोटा आप भी रखें, अब हम इसके पारे, अपने साफ से, जैसा भी साइज आपको रखना ह जैसा बनाएं चकोल लंबा जैसा भी आपको काटना हो काटें यह देखिए मैं काट रही हूं मैं स्कॉयर शेप में काटूंगी आप अपने इसाप से शेप रखें जैसे आपको पसंद हो अब हम इसको किनारे खटा लेंगे घी गरम हो चुका है अब मैंने इसको गैस को दीमा कर दिया है अब हम इसमें यह सब पारे मैंने बना के रखें तो यह देखिए यह सब मैंने पारे काट लिये हैं अब इनको हम प्राई करेंगे घी बहुत गरम नहीं होना चाहिए एक बार गरम करने के बाद आप घी को धीमा कर दें बीच बीच में घी को मीडियम करते जाए अपने हिसाब से अभी घी में जाने के बाद प्राई होने के बाद भी खोड़े और फूलेंगे अभी इसको पांच-साथ मिनट लगेंगे बनने में यह नमक पारे बनके तयार है इसको देखें किता अच्छा गुलावी कलर आ गया है अब मैंने इसको निकालने से पहले गैस थोड़ी तेज कर दिये जिससे कि यह घी ना पी है और सुखे सुखे निकलेंगे एकदम अब हम इनको निकाल लेते हैं यह बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनते हैं केवल सूजी की वज़े से क्योंकि हमने इसमें सूजी मिक्स की है हम इसमें यह बत्र हुए है इनको भी डाल देंगे आंच को दीमा कर देते हैं आप एक साथ डाल देए यह अंदर जाके अपने आप खुल जाते हैं यह पक्ते नहीं है देखिए नमक पारे बनके तयार हैं आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर जरू करें सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरू करें हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल की सबी अपडेट्स पाने के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज को फॉलो जरूर करें मैंने इन सब का लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है कि डातलू करें मैं डेस्क्राइब आप मेरील मिन MORभ बॉक्स में आप उरूरूफ egentी से अら equity को खेम आप मैंस्बूस क को खेंगत्या शिक्छाइब चाल ताने मैं